Hi guys, welcome to my channel. आज हम इस video में आप लोगों को बताएंगे कि अपने YouTube channel की वीडियो को playlist में कैसे ऐड करते हैं या playlist अपने चैनल पर कैसे बनाते हैं। तो आप बने रहिए इस वीडियो को अंतिम तक बिना स्किप किए। तो आपको बताएंगे कि अपने चैनल पर playlist कैसे बनाते हैं, अलग-अलग नाम से playlist कैसे बना पाओगे। तो आप चलिए शुरू करते हैं। तो आपको होम स्क्रीन पर आकर क्रोम ब्राउज़र को खोल लेना है। क्रोम ब्राउज़र खोलने के बाद इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। तो आपको सर्च बार में क्रोम ब्राउज़र की यूट्यूब डॉट कॉम लिखकर आपको सर्च कर देना है। तो यूट्यूब डॉट कॉम लिखकर आपको सर्च करने के बाद इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आएगा। तो आपको बाजू में थ्री डॉट दिखाई देगा, उसे क्लिक करना है। उसके बाद नीचे देखना है आपको डेस्कटॉप साइट, तो डेस्कटॉप साइट को ऑन कर देना है। तो डेस्कटॉप साइट खुलकर न्यू पेज इस प्रकार का आ जाएगा। तो आपको इस प्रकार आने के बाद आपको बाजू में दिखाई देगा चैनल लोगो, उसे क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद इस प्रकार का बफरिंग होगा। तो बफरिंग होने के बाद आपको यूट्यूब स्टूडियो को क्लिक करना है। तो यूट्यूब स्टूडियो को क्लिक करने के बाद आपको फिर से सर्चिंग होकर इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। तो आपको थ्री डॉट आपको बाजू में दिखाई दे रहा होगा जो playlist है, तो आप उसे क्लिक करना है। तो आपको बाजू में दिखाई देगा playlist, उसे क्लिक करना है। तो आपको playlist क्लिक करने के बाद फिर सर्चिंग होगा। सर्चिंग होने के बाद फिर इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आएगा। तो आपको इस प्रकार दिखाई देगा। तो आप ऊपर में देख सकते हैं न्यू playlist, आप इस पर आप playlist बना सकते हैं आप अपने वीडियो के अनुसार। तो न्यू playlist क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आएगा। तो आपको इसमें playlist का टाइटल देना है। तो आपको टाइटल पर आप कुछ भी अपने वीडियो के अनुसार टाइटल लिख सकते हैं। तो आप वीडियो के अनुसार टाइटल लिखकर फिर नीचे देखना है, पब्लिक कर देना है नीचे का। तो पब्लिक को क्लिक करने के बाद फिर करेक्ट को क्लिक कर देना है। तो करेक्ट को क्लिक करने के बाद फिर उसे सर्चिंग हो जाएगा। सर्चिंग होने के बाद इस प्रकार का खुलकर आएगा। तो आपको उसी को टच करना है। टच करने के बाद फिर पेंसिल वाले आइकन को टच करना है। तो पेंसिल वाले आइकन को टच करने के बाद फिर डिस्क्रिप्शन आपको लिखना चाहते हैं तो आप लिख सकते हैं आप अपने वीडियो के बारे में या कुछ आप वीडियो से संबंधित रिलेटेड। उसके बाद आपको फिर बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपको डैशबोर्ड या वीडियो पर आपको क्लिक कर देना है। तो वीडियो पर क्लिक करने के बाद आप, आप जिस भी वीडियो को आप playlist में ऐड करना चाहते हैं उस वीडियो को आप ऐड कर सकते हैं। तो आप अपने playlist के अनुसार, अपने नाम के अनुसार उस वीडियो को क्लिक करना है। तो आपको उस वीडियो को क्लिक करने के बाद उसे फिर पेंसिल वाले आइकन पर क्लिक करना है। पेंसिल वाले आइकन पर क्लिक करने के बाद फिर नीचे देखना है, आपको इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। तो आपको नीचे देखना है, थोड़ा नीचे playlist दिखाई देगा, उसे playlist को क्लिक करना है। उसका सिलेक्ट playlist, तो आप जितने भी playlist बनाए होंगे उस playlist का नाम आएगा, उसे क्लिक कर देना है। उसके बाद बाजू में डन दिखाई होगा नीचे, तो उसे आपको क्लिक कर देना है। तो क्लिक कर देने के बाद फिर मैं आपको यूट्यूब पर भी दिखा देता हूँ। तो फिलहाल उस playlist में ऐड किया था तो उस वीडियो को तो playlist में ऐड करने के बाद उस वीडियो को मैं playlist अपने चैनल पर जाकर आपको दिखा देता हूँ। इस प्रकार आपका playlist बनकर तैयार हो जाएगा। तो आप इस प्रकार से आप अपने वीडियो को playlist बना सकते हैं। तो आप अपने बहुत सारे playlist आप बनाकर आप अपने वीडियो को ऐड कर सकते हैं। तो video acchi lagi तो दोस्तों like subscribe ज़रूर करें। धन्यवाद।